Hello boys and girls, myself Dr. Rajiv Mishra and I welcome you to ATP Star, the super learning platform. Students, मुझे उम्मीद है कि आप सभी हेल्दी होंगे। इस कोविड सिचुएशन में ज़रूर से आप अपना अपने फैमिली का ध्यान रख रहे होंगे बच्चों, लेकिन साथ में मुझे ये भी पूरा उम्मीद है कि आप लोग सपने लगातार बुन रहे होंगे और आप उन सपनों को पूरा करने के लिए, उड़ान भरने के लिए भी तैयार होंगे। बच्चों, सपने जितने बड़े होते हैं उनके लिए मेहनत, परिश्रम भी उतना ही ज़्यादा लगता है। ठीक है बच्चों, तो आज के वीडियो में यदि आप लोग neet 2023 को टारगेट कर रहे हो या बिल्कुल रूट लेवल से आप अपनी neet के प्रिपरेशन को स्टार्ट कर रहे हो, तो उसमें Biology को कैसे स्टार्ट करें जीरो लेवल से, उसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है बच्चों, तो इससे पहले कि हम, अ, उसके बारे में बात करें, पहले कुछ इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन जो है मैं आपको दे देना चाहता हूं बच्चों कि ATP STAR जो है वो लॉन्च कर रहा है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कोर्स उन बच्चों के लिए जो जस्ट इलेवेंथ में एंटर हुए हैं, टेंथ से इलेवेंथ में आए हैं, क्योंकि इलेवेंथ वाले जो स्टूडेंट होते हैं, इलेवेंथ ट्वेल्थ में जो टू ईयर प्रिपेयर करने वाले हैं, उनको एक स्पेसिफिक वे में गाइडेंस चाहिए, उनको बहुत ही स्पेसिफिक वे में, अ, पढ़ाई की जरूरत होती है जो कि काफ़ी अलग होती है उन स्टूडेंट्स के से जो, अ, जो टारगेट कोर्स में है या जो ट्वेल्थ पास हो चुके हैं। तो बच्चों, यहाँ पर ATP STAR में कोटा के जो रिनाउंड बेस्ट फैकल्टीज हैं वो फैकल्टीज आपको मेंटर करेंगे, आपको पढ़ाएंगे, आपको गाइड करेंगे ताकि आप neet 2023 में बेस्ट परफॉर्म कर पाए, टॉप रैंक लेकर के आए। यहां पर आपको proper guidance, doubt solving, best lecture, concept clearing, test series, सारी चीजें जो है वो अवेलेबल होंगी बच्चों। ठीक है, तो यदि आपने अभी तक एनरोल नहीं किया है, आप सिर्फ सोच रहे हैं कि ऑफलाइन खुल जाए, ऑफलाइन कोचिंग स्टार्ट हो जाए तब हम पढ़ाई करना स्टार्ट करेंगे, तो टाइम वेस्ट ना करें बच्चों। आपके सपने बड़े हैं, आपको ज्यादा परिश्रम करने की जरूरत है, आपको ज्यादा टाइम देने की जरूरत है, टाइम वेस्ट ना करें और स्टार्ट कर दें अपनी पढ़ाई neet 2023 के लिए हमारे चैंपियन बैच के साथ में। और बेस्ट कोटा की सपोर्ट जो है, फैकल्टीज जो है वो आपको, अ, आपके सपने पूरा करने में हेल्प करने वाले हैं। ठीक है बच्चों, तो हम स्टार्ट करते हैं बच्चों कि किस तरीके से, किस तरीके से, अ, हम अपने सब्जेक्ट को, Biology की स्पेशली बात कर रहे हैं, जीरो लेवल से टॉप लेवल तक लेके जा सकते हैं। बिल्कुल पॉइंट वाइज हम बात करते हैं यहां पर। और बच्चों वीडियो को लास्ट तक देखना, आपको इतनी अच्छी इंफॉर्मेशन मिलेगी जिससे कि आपके लिए neet का प्रिपरेशन जो है वो काफी आसान हो जाएगा और आपको बाकी स्टूडेंट के कंपेयर में बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलने वाला है। ठीक है बच्चों, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला पॉइंट है understanding the importance of subject. यदि आप अपनी पढ़ाई कर रहे हो बच्चों, तो सबसे पहले आपको जो भी सब्जेक्ट है, सपोज हम Biology की बात कर रहे हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि Biology जो है उसका इंपॉर्टेंस क्या है आपकी neet के लिए, आपको स-, आपके सपनों को पूरा करने के लिए।
तो बच्चों यहाँ पर बायोलॉजी जो है वो 90 क्वेश्चन कवर करता है, 50% वेटेज कवर करता है। तो यहाँ पर एक बहुत बड़ा पार्ट है यानी। और बच्चों दूसरी एक और इंपॉर्टेंट बात है कि neet के अंदर बायोलॉजी में बच्चे मैक्सिमम स्कोर करते हैं, इवन 360 आउट ऑफ 360 स्कोर करते हैं। तो आपको ये मान के चलना है कि बायोलॉजी में तो एक सिंगल पॉइंट भी ऐसा नहीं छोड़ना है जिसमें आपको कहीं डाउट हो, यानी आपका 100% कवर करना है ताकि आप 50% पार्ट जो है अपने सिलेक्शन के लिए वो कवर कर पाए बायोलॉजी के साथ में। तो थोड़ा भी वीक नहीं छोड़ना है। सब्जेक्ट के बारे में यदि मैं बताऊं तो सब्जेक्ट बहुत इंटरेस्टिंग भी है, सब्जेक्ट बहुत ईजी भी है। यदि कोई चाह ले तो बायोलॉजी में 360 आउट ऑफ 360 कवर करना कोई मुश्किल काम नहीं है, बल्कि आसानी से कंटिन्यूस पढ़ाई करके अचीव किया जा सकता है। ठीक है बच्चों, दूसरे पॉइंट की बात करते हैं हम, डेवलपिंग इंटरेस्ट। बच्चों यदि आप बायोलॉजी पढ़ रहे हैं या आप neet की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो बच्चों सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि आपके पास बहुत लंबा टाइम है, आपको पूरा इलेवेंथ पढ़ाई करना है, पूरा ट्वेल्थ पढ़ाई करना है, बहुत लंबा टाइम है आपको स्पेंड करना है। तो बिना इंटरेस्ट के आप इतने लंबे टाइम तक पढ़ाई कर ही नहीं पाएंगे। यानी जरूरी है यदि आपको सब्जेक्ट, अ, स्ट्रांग करना है तो उस सब्जेक्ट में आपका इंटरेस्ट होना बहुत जरूरी है। तो बच्चों इंटरेस्ट डेवलप कैसे करें हम? तो बच्चों इंटरेस्ट डेवलप करते हैं हम जब चीज़ों को रिलेट करते हैं रियल लाइफ से। यानी बायोलॉजी तो एक ऐसा सब्जेक्ट है जहां पर आप डायरेक्टली आपको बहुत आसानी से आप चीज़ों को रियल लाइफ से कनेक्ट कर पाओगे। सपोज आप डाइजेशन पढ़ रहे हो, सपोज आप नर्वस सिस्टम पढ़ रहे हो, तो आप उसे अपनी बॉडी पे अप्लाई कर सकते हो। सपोज आप फोटोसिंथेसिस पढ़ रहे हो, ट्रांसपोर्ट इन प्लांट पढ़ रहे हो, इवन सेल के बारे में पढ़ रहे हो, तो बच्चों जो भी चीज़ें आप पढ़ते हो यदि आप उन्हें रियल लाइफ से कनेक्ट करते हुए पढ़ोगे तो आपके लिए सब्जेक्ट इंटरेस्टिंग हो जाएगा। और जरूर से जो अच्छी अच्छी बातें मिलती हैं आपको, कुछ नई बातें आप सीखते हो, उनके रिलेटेड डिटेल में जाओ, लेटेस्ट एडवांस टेक्निक्स वगैरह जो हैं उनके बारे में, या जो इंप्रूवमेंट एडवांसमेंट चल रहा है उनके बारे में भी पढ़ो। क्या होगा, भले आपको पढ़ने में लगेगा कि मैं थोड़ा ज्यादा पढ़ रहा हूं, लेकिन वो जो इंटरेस्ट होगा, वो जो इंटरेस्ट आपकी, आपके माइंड में डेवलप होगा बच्चों, उसकी वजह से आपकी पढ़ाई जो है वो कंटिन्यू भी रह पाएगी और आप मजे से आप पढ़ाई को एंजॉय करके कर पाओगे। ठीक है बच्चों, तो यहां पर सीधे ये नहीं सोचना है कि मेरे को neet के लिए ही पढ़ना है, बल्कि आपके माइंड में ये भी होना चाहिए कि मेरे को इसलिए पढ़ना है क्योंकि मेरे को मजा आ रहा है, मेरे को इंटरेस्ट है, इसके लिए आपको पढ़ाई करनी है। ठीक है बच्चों, देन इसके बाद में नेक्स्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है choosing source for study material. बच्चों जो स्टडी के लिए आपका सोर्स है वो क्या होना चाहिए? जैसा कि एक बहुत कॉमन बात है, हर एक स्टूडेंट जानता है कि, अ, जो neet एग्जाम है उसके अंदर क्वेश्चंस जो है वो एनसीईआरटी बेस्ड होते हैं या मोस्टली एनसीईआरटी से आते हैं। तो सोर्स क्या होना चाहिए? सोर्स एनसीईआरटी होना चाहिए। बिल्कुल सही बात है, सोर्स जो है वो एनसीईआरटी की बुक होनी चाहिए। लेकिन जब आप एनसीईआरटी की बुक को पढ़ने जाओगे, उसकी रीडिंग करोगे बच्चों, तो वहां पर आपका इंटरेस्ट लेवल कम हो सकता है। क्यों? क्योंकि वो बहुत ही कंसाइज वे में बहुत सारी बातें देख-, लिखी हुई होती है वहां पर, जिसे कई बार समझ पाना मुश्किल होता है। तो इसीलिए जरूरी है। एनसीईआरटी तो आपको पढ़नी है, लेकिन उसका एक्सप्लेनेशन जो है वो बहुत इजी लैंग्वेज में आपके पास कहीं ना कहीं से होना चाहिए। मतलब, मतलब आपके टीचर्स जो हैं, उनके लेक्चर्स जो हैं वो आपको हेल्प कर सकते हैं। तो आपको ऐसे लेक्चर्स की रिक्वायरमेंट होगी जो उन चीज़ों को प्रॉपर वे में एक्सप्लेन करे, ईजीएस्ट वे में एक्सप्लेन करे। तो ऐसा सोर्स चाहिए होगा आपको। साथ में आपको जो आप पढ़ रहे हो उनके रिलेटेड क्वेश्चन प्रैक्टिस भी करनी है, ताकि जो आपने पढ़ा उससे जब आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करोगे तो बच्चों आपको कॉन्फिडेंस भी आएगा, आपको इंटरेस्ट भी, आपको लगेगा कि हाँ मैं पढ़ रहा हूं और मेरे को इससे क्वेश्चंस सॉल्व हो जा रहे हैं। तो इसके लिए आपको कुछ अच्छी बुक जो एनसीईआरटी बेस्ड है बट लॉजिकल टाइप के क्वेश्चंस होते हैं उन्हें भी आपको करना होगा। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से आपको अपना सोर्स चूज करना है। Role of mentor for guidance and doubt solving. बच्चों यहां पर जो बच्चे इलेवेंथ से ट्वेल्थ में जा रहे हैं, यदि उनके माइंड में ये होता है कि हम सेल्फ स्टडी कर लें, खुद से स्टडी करके और हम प्रिपेयर कर सकते हैं सिर्फ एनसीईआरटी या बुक पढ़ के, तो बच्चों मैं आपको एक बात क्लियर कर दूं कि यहां पर आपके लिए मेंटर्स जो हैं उनका बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। क्यों? क्योंकि यहां पर मेंटर्स जो हैं वो आपके अंदर इंटरेस्ट क्रिएट करते हैं। जब वो आपको पढ़ाते हैं तो आपको सब्जेक्ट में इंटरेस्ट आता है, प्लस आपकी जो क्वेरीज होती है, क्योंकि आप फ्रेश माइंड से सोच रहे हो बच्चों, जो बच्चे इलेवेंथ में आए हैं वो बहुत ही फ्रेश माइंड से और बहुत ही यूनिक वे में सोचते हैं। तो जब आप बहुत ही वियर्ड, बहुत ही अजीब चीजें भी सोच रहे हो तो आपके मेंटर्स ही होंगे जो आपको वहां पर सही डायरेक्शन में गाइड करेंगे और आपको आपकी क्वेरीज जो हैं उनका एक्सप्लेनेशन देंगे। तो एक्सपर्ट मेंटर्स का होना, गाइड का होना बहुत ज़रूरी है प्रिपरेशन को बेस्ट वे में आगे ले जाने के लिए। तो यहाँ पर ATP STAR जो है वो आपकी बिल्कुल हेल्प करेगा और यहाँ पर आपको मिलेंगे वो मेंटर्स जो आपको बेस्ट वे में गाइड कर सकते हैं और आपके डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। कंटिन्यूटी इज वेरी इंपॉर्टेंट। बच्चों एक बहुत इंपॉर्टेंट बात और ये भी है कि टाइम देखो कि यदि आप अभी से प्रिपेयर कर रहे हो तो आपके पास लगभग दो साल का टाइम है, टू इयर्स आपको पढ़ाई करना है। यानी आप बिल्कुल ये नहीं सोच सकते हो कि मैं आज ही बहुत सारा पढ़ लूं और आज ही मैं बायोलॉजी को बहुत अच्छा कर लूंगा, बिल्कुल ऐसा नहीं। आपको कंटिन्यूटी के साथ में, भले आप अभी थोड़ा थोड़ा पढ़ो और आपने थोड़ा पढ़ा, उसको समझा, उसको एनालाइज किया, उसके रिलेटेड कुछ डिटेल्स में गए, उसके रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस किए, तो आप थोड़ा थोड़ा करके, सपोज आप अभी से रोज के दो घंटे ही बायोलॉजी को देते हैं तो आप रोज दो घंटे बायोलॉजी या तीन घंटे बायोलॉजी को पढ़ते हैं यदि अभी से लेकर के और एग्जाम तक, इतना एम्पल टाइम है, इतना सारा टाइम है आपके लिए कि आपका कोई भी पॉइंट वीक नहीं रहेगा और आप बेस्ट परफॉर्म कर पाओगे। तो यहां पर एक दिन में ज्यादा पढ़ लेना इंपॉर्टेंट नहीं होता है बच्चों। सारे सब्जेक्ट फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, तीनों सब्जेक्ट को डेली बेसिस पे आपको पर्टिकुलर टाइम अलॉट करना है और कंटिन्यूटी के साथ पढ़ना है, उसमें कंटिन्यूटी ब्रेक नहीं होनी चाहिए। ठीक है बच्चों, और पढ़ाई कैसे करें बच्चों, उसके लिए एक और इंपॉर्टेंट बात है कि आपको स्टार्ट करना है इजी लेवल से। यानी जब भी आप अपनी स्टडी को स्टार्ट करते हैं बच्चों तो पहले इजी टॉपिक्स पढ़ें, इजी चैप्टर्स पढ़ें और उन चैप्टर्स के अंदर जो कंसेप्चुअल बातें हैं उनको समझें। जो रटने वाली चीज़ें हैं या कोई बहुत टफ चीज़ें हैं उनके बारे में, उनके पीछे पहली बार में ना पढ़ें। यानी अभी तक टेंथ तक आपका जो बेस बना हुआ है उस बेस से आप थोड़ा ऊपर बढ़ते जाएं। आपने फर्स्ट रीडिंग की, आपने सपोज सिक्सटी परसेंट चीज़ें समझ ली, सेकंड बार जब आप पढ़ते हो तो अब जो टफ चीज़ें हैं उनमें से कुछ कवर करें, थर्ड टाइम पे और कुछ टफ चीज़ें कवर करें, तो ग्रेजुअली आप अपना लेवल बढ़ाएं। पहली बार में ही बहुत टफ चीज़ों को कवर करने के पीछे ना पड़े, अदरवाइज आपका इंटरेस्ट भी कम हो सकता है और आपको सब्जेक्ट जो है वो बोरिंग भी लग सकता है बच्चों। तो स्टार्ट करते हैं तो पहले ईजी चीज़ें, सिंपल चीज़ें, उन्हें समझते हुए आगे बढ़ें। जब एक बार वो कवर हो जाती है फिर कुछ मगअप करने वाला है या कुछ बहुत ही डिफिकल्ट टाइप के कंसेप्ट्स हैं उनके बारे में पढ़ाई करें। ठीक है बच्चों, तो यदि आप, यदि आप मेरी बताई हुई इन बातों को फॉलो कर रहे हैं और फिर अपनी पढ़ाई स्टार्ट कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपका सब्जेक्ट जो है वो जीरो से टॉप लेवल तक पहुंच जाने वाला है बच्चों। तो आप लोग बहुत अच्छे से पढ़ाई करते रहो और neet 2023 में आप लोग बेस्ट स्कोर करो। ऑल द बेस्ट बच्चों, बाय बाय।